यह पूरी अपनी महिमा आज कर रहा है तो सुनना आज क्या-क्या महिमा है नोट करना मैक्जिमम पॉइंट्स किसके आते देखते महिमा के, बाबा के महिमा के उतनी महिमा मेरे दिल में है न यही पता चलेगा आठ दो, 22 नीठे बच्चे एक बाप ही है प्रम अपार है बाप जैसी महिमा और किसी की भी हो नहीं सकती है किसी की महिमा अजन्मा फॉस्ट फॉल, स्टार्टिंग पॉइंट है अजन्मा अकरता असोचता देखो, मुने कितना अच्छा राइट टॉपिक लिया है अच्छा प्रश्न है तुम बच्चो को इस पढ़ाई का बहुत बहुत कदर होना चाहिए क्यों? इस पढ़ाई का बहुत कदर होना चाहिए कदर भगवान पढ़ा रहा है कौन सब्जेक्ट लेता है उससे भी उसकी इंपोर्टेंस बढ़ जाती है और फिर क्या बना रहा है इसका इम उब्जेक्ट क्या इसलिए भी पढ़ाने वाला कोई भी हो पर अगर एम उब्जेक्ट पूचा नहीं है तो उससे क्या फ़रत पढ़ेगा? हाँ वो भी है एम उब्जेक्ट भी हाइस्ट चाहिए क्या बनने वाले उससे और क्यों कदर होनी चाहिए प्लस श स्रिष्टी के लिए पूरी स्रिश्टी के लिए हाँ पूरा वर्ल्ड का एग्सामिनिसट्रेशन स्रिष्टी की यूनिवर्स है वर्ल्ड नहीं यूनिवर्स है Miss Universe और Miss World Universe बड़ा होता है एन हम Miss Universe और ये मुक्ती और जीवन के लिए नहीं है और यह मुक्ति और जीवन मुक्ति में ले जाने के लिए पढ़ाई हुजा रही है दोनों एक मुक्ति और जीवन अच्छा और यहां बाप आये हैं पढ़ाने के लिए इस प्रहाई से पढ़ने वालों की सर्वोच अवस्था बनती है सर बुच्छ इससे उच्छ अवस्ता नीन सकते हैं। और यह नई दुनिया के लिए नई पढ़ाई है। अच्छा नई दुनिया की है। इसब रइट है, एक बात रहे ले। यह बाफ खुद आए है पढ़ाने के लिए। पढ़ाने वाला कितनी दूर से आयता है कितनी दूर से परमधाम से अमेरिका से कोई आ जाए पढ़ाने क्योंकि अरे कल्प में एक ही बार बाप परमधाम से आते हैं अच्छा मनुष्य पढ़ने के लिए भारत से विदेश में जाते हैं यह कोई बड़ी बात नहीं है यहां तो पढ़ाने वाला कितनी दूर से आता है परमधाम से आता है हमको कहां से आना पढ़ता है प्रित्वी राज रोड से और न्यू फ्रेंड्स कॉलनी और जो ऑनलाइन उनको तो कहीं से भी नहीं आना पढ़ता है कोई सोर्स भी ना ट्रेन ना रोकेट ना प्रेन फिर भी तो बच्चों को पढ़ाई का कितना बहुत कदर होना चाहिए थोड़ी दिक्कत भी हो अगर इसमें तो कोई हर्जा नहीं तुम्हारे स्कूल गली-गली में बनने चाहिए नहीं तो इतने सब पढ़ेंगे कैसे बाबा का परिचे तो सबको मिलना है जरूर गली-गली में स्कूल होने चाहिए नहीं तो नैचरल है न फिर कैसे पढ़ेंगे सब इतने सारे दूर होगा तो वैसे ही तो पढ़ाने वाला बेशक दूर से आए स्कूल गली-गली में होने चाहिए अब तो घर-गर में गली-गली में नहीं हर घर एक सेंटर हो गए ओम्शंति मीठे-मीठे बच्चे कहते हैं यह कौन है यह कोई साधू सन्यासी मनुष्य तो नहीं है नहीं तो यह तो औरी चीज है मनुश्य को तो जड़ पैचान ले फलाना सादू सन्यासी है नाम लेकर कहेंगे फलाना महत्मा है ये सिर्फ बच्चे जानते है बच्चा कहां जाता है आत्मा को आत्मा ही सब जानती है शरीर नहीं आत्मा ही कहती है फलाना है organs द्वारा जानती है अगर आत्मा न हो तो यह आख काम ही न कर सके सब कुछ आत्मा ही जानती है एक बार सुबे-सुबे हर घरवालों को यह एक exercise कर सकते यह अच्छे से देखो आत्मा है आत्मा वर्ड और अच्छे से देखना यह आत्मा देखो अभी है हम इस बाबा के घर में आई है अभी मेरा इस आत्मा के साथ last connection है अभी आत्मा कुछ-कुछ संस्कार के वर्ष है बाबा यह आपके घर में और मैं देवा आत्मा के साथ connection है यह सोचना जरूरी है कि यह भी सत्यूगी आत्मा है वो तो बहुत अच्छा नेचरल है यह वाली फीदिप तो एक्चुली हम एक्सरसाइज नहीं करते हैं घर वालों से खाली उनको शायद योग में इमर्ज कर लेते हैं पर ऐस सच यह एक्सरसाइज करना है अम्रत विल्य हम करते हैं जो भी सात्मे है अच्छे से फिर बाद में क्योंकि इंप्रेशन बनता है कंटिन्यूसली हम इसे सब्सक्राइज मैंने किसी के बारे में कुछ कह दिया कि ऐसा ऐसा है एक स्टोरी बना दिया आपको बता दिया अब वह आत्मा आते ही वह पूरी इंप्रेशन के एक्कॉरिंग चलता हैं एक दो स्टेट्मेंट से नहीं इसकέए बढ़ेंट कि जþलता है वो स्टोरी पूरी बताई आपको इस तरह है तो बावा कहते हैं कि तूम जनते हो बेहत का बाप शुबा बाए हैं तो मेल मेल है फीमेल नहीं सरीवास्तों मैं आत्मा को मेल कहा जाएगा female नहीं, male है क्योंकि हम सब भाई भाई है अभी तुम नहीं बाते सुनते हो, यह कौन आया उनका कोई अपना मनुश्य का तो रूप नहीं है तुम जानते हो बेहत का बाप है श्रिवाबा जो इनके द्वारा समझाते है ऐसी नहीं फलाना सन्यासी है उनकी आत्मा बोलती है नहीं, मनुश्यों का सारा नाम रूप में अटेंशन जाता है तुमारी बुद्धी समझती है, यह हमारा बेहत का बाप है जैसे कोई particular सन्यासी का जाए तो उसके, मतलब जो भी उसके achievements है या at least body पर तो जाता है तो यहाँ, दादी का तन है हम क्या कहते है, शिवाबा बोल रहा है शिवाबा बैठा है तो तुमारी बुद्धी समझती है, यह हमारा बेहत का बाप है यह वह शरीर द्वारा हमको अपना वर्सा देते है राजयोग सिखलाते है यह सबका बाप, सर्व का पतीत पावन, सिर्फ मनुश्यों का ने पाच तत्व का भी है सर्व की सद्गती करने वाला है उचे पे उचा बाप स्रष्टी में महीमा करने लायक है स्रष्टी में अगर महीमा करने लायक है तो एक बाप यह दूसरा नवी तो देखो सर्व का पती त्वावन सर्व की सद्गती करने वाला स्रष्टी में केवल महिमा लायक एक ही महिमा लायक ना ब्रह्मा विष्णु शंकर की महिमा कर सकते अचा उनका बर्थडे मना कर क्या करेंगे शंकर जी का बर्थडे मना लख्श्मीनाराएण इसलों देको ब्रह्मा का कोई बर्थडे नहीं है, विश्नों जी का जयंती, नहीं वो विश्नीं जी काता नहीं है, शंकर जी का, शुव का है, शुव रात्रे, शंकर रात्रे नहीं कहा दयते हैं, तो बाबा केते हैं अभी वह कहा है लक्ष्मि नारायन जिसका कंबाइंड रूप विश्णु है अभी वह कहा है लक्ष्मि नारायन पुनरजनम लेते लेते अभी अंतिम जनम में है फिर शिवाबा लाइक बना रहे है सर्व का सद्कति दाता के की है उस पतित पावन बिगर स्रश्टी देखो स्रश्टी का क्या हाल हो गया है क्रश्ण के भक्तों से पूछो रादे क्रश्ण कहा है तो कहेंगे सर्व्या पिए रादे के पूजारी कहेंगे, रादे ही रादे है, हनुमान के पूजारी कहेंगे, जिदर देखो हनुमान है, परंतु है नहीं, कोई भी एक्सपीरियेंस जब भूत रिसेंट होता है, तो वो ऐसे लगता है, अब जैसे मदुबन का, जब रिसेंटली होता है, तो कैसे लगता कि साया की किसी का प्यार सारा दिन उसका क्हाल चलता है यहीं तो अभी मिल कर दो साल के पर कोई ख्याला चलते हैं इस कारण इसको सर्वयापी कह दिया लोगों ने भक्तों ने क्योंकि सारा दिन उनकी ख्यालों में होते थे रादे की पुजारी कहेंगे, रादे रादे, बाप अपनी महिमा तो नहीं करेंगे ना, हनुमान की पुजारी कहेंगे, जिदर देखो हनुमानी हनुमान, परंतो नहीं, बाप तो अपनी महिमा नहीं करेंगे, अपने पाट से सिद्ध करते हैं, और कोई की महिमा गाई नही इतको हर कोई की मईमान 14 एच सब में कुछ करके गए है। सब प्रैक्टिकल है अगर तमने कुछ किया ही नहीं इस करम-ष्थ्र में करम तो वो क्यों महिमा गाएंगे डिदी रादे का क्यों इतनी महमा है मैंने तुका को ही हिस्टरी है तबी पढ़ी नहीं किसी नहीं है युगन श्रीक्रशनी कि युगन क्या महिमा नहीं होगी अब देधी जन्नी तो अपनी है न उनका कोई किसी तरह का कुछ effort नहीं है, वो स्नेह का सोरूप बता है न वैसे कोई राक्षा सो को नहीं मारा लेकिन वो प्यार का सोरूप प्यार Sikrashna से प्यार, रादे का, नंबर वन सब गोपियों से बताते थे, इतना प्यार था, इतना प्रतिक बहुत नहीं थी तो बहुत सारी है ना अब उसमें तो सीता भी करती थी चौदा साल विचारी वाहां रही राधे के लिए प्यार के लिए बताते हैं और वोई इमेन तो उध्धव जी आए तो पूछा कि इतने सारी वोपियों में राधे कौन दो फिर उसको बताया कि यह आपको पानी का प्रवा दिखाई दे रहा है बुले इस प्रवा का जो स्तोत्र है ना वहाँ पहुंचो वहाँ आपको राधिम लेगे तो वो पानी का जो प्रवात वो पानी नहीं था वो आसू थे इस तरह बताते हैं तो लक्ष्मी नारण तो न ब्रह्मा न विष्णू न शंकर की महिमा कर सकते हैं फिर श्युबाबा लायक बना रहे हैं सर्थी सद्वति दाता वह एक ही है उस पतित पावन बिगर देखो स्रिष्टी का क्या हाल हो गया क्रश्ण के भक्तों से पूछो राधे क्रश्ण का हैं तो कहेंगे सर्व्या भी है अपने पाट्स बाप अपने पाट्स से सिद्ध करते और कोई की महिमा नहीं गाई जा सकती लक्ष्मिनारायन की राजाई करते हैं ही राजाई करते हैं छोटे पन में राधे क्रश्ण है दोको इसलिए छोटे पन का स्वरूप है बच्पन का स्वरूप राधे का है अगर उसको एक्चुल प्रैक्टिकल वे से देखा जाए तो बच्पन में तो इतनी एक्टिविट नहीं होती है तो छोटे पन में रादे कृष्णा है वो तो है प्रालपत तो उनकी महिमा क्या करेंगे ब्रह्मा की भी महिमा ने विष्णु की भी महिमा ने अभी तुम बच्चे जानते हो कि विष्णु कौन है विष्णु को स्वधर्शन चक्र सुक्ष्मवतन में क्यों द विश्नु पुर्शार्थी स्वरूप है या संपुर्ण स्वरूप है वैसे पुर्शार्थी स्वरूप है क्योंकि शंक गदा अदम वो हम ब्रामनों की निशानी है नि देटी हमारा पुर्शार्थी है विश्नु का नहीं है तो अगर टोटल विश्नु का स्वरूप देखो चार भुजा और फिर अलंकार ब्रामनों प्रशर्ट तो विश्णू को सोधर्षन चक्र सुक्ष्म वतन में क्यों दिखाते है मनुश्य को तो जास्ति भुजवा होती नहीं सुक्ष्म वतन पे भी चार भुजा दिखाईए किस लिए चार भुजा का तो पता है ना जो नहीं है वो बता है कि कुरानों को तो खेर पता है चार भुजा हां मतलब और थोड़ा उसको और डीटेल में करो तो ग्रहस्ति का ग्रहस्ति का स्वरूप है मतलब सत्यूग में ग्रहस्त सिस्टम था आरदर्श ग्रहस्ति का सिंबर प्रवरत्ती मार्ग उस सिद्ध करने के लिए बताया जाता है बाप कहते हैं मिठी बच्ची अब तुम जान गए हो 84 जनव हम कैसे लेते हैं तुम्हारा ग्रहस्त वेवार पवित्र था मंदिरों में जाकर गाते हैं सर्वून संपन तुम मात पिता अब यह महिमा फिर रॉंब हो जाती भगवान के लिए अगर ऐसे क्या दिया यह महिमा है सिर्फ एक कि देवताओं की निए जो कुछ महिमा है सो एक की है कौन सी महिमा वहाई परम पिता परमात्मा परम बाप परम टीचर परम सद्गुरू अकाल कहते हैं न उनको याद करते हैं वही अकाल मुरते हैं शिबाबा को बैल पर दिखाते हैं, वो फिर अकाल तक्त दिखाते हैं, अब ये तो कोई को पताई नहीं कि शिबाबा क्या है, मंदिर में जो रखते हैं वो तो उनका अंश है, वो तो है ज्ञान सागर पतीत बाबा, उनको तो मनुशे का तन चाहिए ना, सवारी, तुम बचे जानते हो, अब बैल पर चले, बैल बोले, कौन समझेगा, किसको आती है समझ में, बैल की भाषा, कौन सी भाषा है, तो परमात्मा को तो मनुश्य तन चाहिए, तुम बचे जानते हो, उनका तक्त ये ब्रह्मा ही है, धरम स्थापको की क्या महिमा है, एक सेक्रेटरी भी रखते हैं न, हमडी, चैर्मेन, कैसे रखेंगे, बहुत एफिशेंट हो, उसके इशारों को समझे, इद्दम वो पूरा काम को हैंडल करें, ऐसे, परमात्मा बोलना ही चाहिएगा, निराकार है, कौन सा मुख रहेगा, मुनिश्यतन, तो अपकोस ही है, उसके साथ भी इद्दम एफिशेंट हो, भगवान का मुख, यह सेक्रेटरी इस क्या होते हैं, उनके, उनके क्या बोलते हैं, उसको माउथपीस होते हैं, युएस में क्या, सेक्रेटरी की तुम ही माहिए, फॉस्ट, आफ्टर प्रेसेडे सेक्रेटरी है न, फॉस्ट सेक्रेटरी, यह मारी इंडियन है न, कोई सेक्रेटरी है प्रेसेंट, सेक्रेटरी, जो इंडियन है, इंडियन लेडी, कमला है इस, कमला, वह वाइस प्रेसेडेंट है, इसे वह वाइस प्रेसेडेंट है, फॉस्ट सेक्रेटरी होते हैं, मतलब सेक्रिट्री की कितनी महिमा हैं यह मिनिस्टर की युणियन मिनिस्टर उसके बाद फॉष्ट नियुय को सेक्रिट्री उसका पुरा माउंध पीस है कि आ तो अधासे में सबósito कि निए सबुद्थ 1 पॉर देवतां के नहीं जो कुछ महिमा है सोई कि वह है परम पिता परमात्मा परम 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 टीचर परम सद्ग्रू अकाल गेते उनको इद करते हैं वही अकाल मुर्थ कितने आगां महिमा एक पेजी अकर सोगत mockãy परम बाप, परम पीचर, परम सद्गुरु, अकाल कहते हैं, वही अकाल मुरते हैं, शुरी बाबा को बैल पर दिखाते हैं, वो फिर अकाल तक्त दिखाते हैं मनुष्य कहते हैं मोक्ष मिले, फिर आये नहीं, वो धरम स्थापक तो अपने धरम स्थापकों की क्या महिमा हैं, वो तो सिर्फ आकर धरम स्थापन करते हैं, वो कोई जीवन मुक्ती नहीं देते हैं, वो धरम स्थापक तो अपने धरम बालों को नीचे ले आने के निमित बन और कोई पावन बनाते ही नहीं है लोग कहते हैं तुमारे में ये डिसिप्लिन है पूरे धरम में और कहीं भी ये डिसिप्लिन है प्यूरिटी का मतलब ऑप्शनल सब्जेक्ट है प्यूरिटी मेंडेटरी थोड़ी है तो क्यूं बबा कहते हैं वह सबका पतित पावन है और कोई पावन बनाते ही इसकी मही मही है वह तो आते अपना-पना पाट बजाते है सतो रजो तमों में आ नहीं है उन्होंने तो धरम स्थापन किया बस जो शिक्षा दी फिर उसके शास्त्र बने जो धरम स्थापन करते है उनकी फिर पालना जरूर करनी है इसलिए क्या लौँ है दूसरा लौँ वापिस कोई जाता नहीं परमधाम जाता ही नहीं जाये तो फिर आये कैसे वह वापस पुनरजनम उसी धरम में लेता है क्योंकि इसकी पालना करनी है सभी अब जैसे दादिया है कैसे पालना कर रही है यग्ये का ब्रह्मा बाबा अशरीरी होकर कर रहे है और दादिया कोई आज क्यों इतना व्रद्धी को पा रहा है दादिया नहीं होकर भी अनुभव और यग्ये क्यों व्रद्धी को इसका कारण क्या है यह बहुत बढ़ा रीजन है सारा जो एडवांस पार्टे का रोल हो रहा है न और यंग यंग परचे अट्रैक्ट हो रहे हैं तो वो उसी जगह आएंगे न क्योंकि उनको अब उसकी पालना करनी है तो बावा कहते हैं सभी इस समय भिन-भिन नाम रूप में है यहाँ पति दुनिया में है सभी इस समय भिन-भिन नाम रूप में यहां पति दुनिया में 23 भी है तो बुद्ध भी है शंक्राचारी है profund पहले नंबर में लक्ष्मिनारेंट देखो वो भी अभी आई है प्रजा पिता ब्रह्मा द्वारा ब्रामण रचते है फिर यह जाकर रादे क्रश्न बनेंगे जब तक शिबाबा न आए तब तक कोई पावन बन न सके बल्यारी उसे की है उनकी महिमा है कहते भी है शिवाय नमा तुम मात पिता सब याद करते है सबसे जास्ती महिमा उस बाप की है पुकारते भी है ओ गौड फादर बाप कोई पुकारते है यह नाटक बना हुआ है जब पुरानी स्रिष्टी जब स्रश्टी पुरानी होती है तब तो बाप आये ना मूल वतन सुक्ष्म वतन स्थूल वतन तिनों लोकों का ग्यान देते हैं कितना ओपन ग्यान है हमारा कुछ छिपा है परमधाम के बारे में कुछ छिपाया है सुक्ष्म वतन के बारे में हम कुछ पूछते थे गुरु अभी नहीं बताएंगे, यह अभी तुम्हारे लेवल नहीं है, बाबा ने कुछ भी एक मैना कोर्स कर लो, उसके बाद सब कुछ सब के लिए, कुछ है पाया नहीं, बाबा केते हैं, तीनों लोकों का ग्यान देते हैं, ग्यान एक ही बार मिलता है, उनको ग्यान का सागर कहा जाता है, इसको कर दो, लाइव कर दो, बाबा केते हैं, बाकी ये सुरिय चांद आती तो सब मांडवे की रोशनी देने वाली बत्तिया है, वो रात व दिन ये मांडवे की बत्तिया है, ऐसे नहीं कि सुरिय देवता नमा कहेंगे, नहीं देवता है तो ब्रह्मा विष्णु शंकर है, कोई मूल वतन से आत्मा यहां आती है, तो सीधा गरब में जाती है, सुक्ष्म वतन में नहीं जाती है, सीधा सत्यूग में आएगी, देखो मूल वतन से आत्मा यहां आती है, तो सीधा गरब में जाती है, एक और लओ, सुक्ष्म वतन में नहीं जाती है और जाते समय आते समय सुक्ष्म वतन है यह नहीं तो जाएंगी कैसे नहीं अभी भी अगर आती है नहीं अभी भी सीधी आएंगे मतलब यह लॉई है आते समय डायरेक्ट जाते समय वाया क्यों जाते समय एसे भी आते समय नहीं ना उनको यह नॉलेज की बात नहीं है कि वहां से उनको पता होता है जो ग्यान में नहीं उनको थोड़ी पता है यह लौ है वाया सुक्ष्मवतन सब को जाना होगा खाली हम बच्चे नहीं और आते समय डायर धरम राज के वहां से उन लों में जाना है टेक्स पे करना होगा ना आते समय तो इद्दम पवित्र थे तो सुक्ष्मवतन की क्या जोरत थी आत्मा जब आई परमधाम से आई तो कितनी थी उसकी बेस्ट प्योरिटी का कोई अब भी अगर आत्मा परमधाम से आती हो तो कैसे होगा अब भी भी तो आत्मा परमधाम से आ रही है ना वी चरों हंड्रड येज में परम वह भी तो नहीं आई यह तो नहीं आई आई अब समझें रिपोर्टिंग करनी है ना उनके पास वाया क्यों जाना है रिपोर्टिंग करनी है अपीक तो क्या नंबर वारी धीरे धीरे आ रही है तो डिरेक्ट आ रही है जाते से मैं सबको एक साथ वहां से होते होगा और फिर रिपोर्टिंग भी तो करनी हो तो है यह धरम राशा पर जाना है वहां रिफ्यूलिंग भी करना होगा ना रिफ्यूलिंग नहीं होगा जो भी रिफ्यूलिंग करना है सब संगम युग में सुख्ष्म वतन में कुछ नहीं होने वाला सुख्ष्म वतन और परमदाम खाली लास्ट ऐसे है जो भी करना है अभी करो वहां तो रिफ्यूलिंग क्या जो फ्यूलिंग की है ना उसका पूरा डंडा देना है इसाब किताब है तो बावा कहते हैं कोई मूल वतन से आत्मा यहां आती तो सिधा गरब में जाती सुख्ष् सत्यूग में आई गर्व महल में सीधा गर्व महल में वहां तो कोई पाप कर्म होते नहीं यहां पाप करते तब त्राही त्राही करते है धरमराज हमें बाहर निकालो फिर हम पाप नहीं करेंगे बोला है सबने या दिन देखो कितना नहीं यह इवन भक्तिमार को यह स्टे जटरेश है मतलब यह संसारे खल दुस्तारे बहुत पुनर अपी जननम पुनर ये गर्ब जेल में आना फिर जाना फिर जटरागनी में तपना ये एक जेल है न जैसे भी जब जेल में जाता है न विक्ति तो बहुत मन्न हो करता है मैं अब नहीं करूंगा मुझे निकालो बहुत में जाता है सब संकल्प करते है एराब कहां गयी में यह नहीं के नहीं गया एक नहीं तो कि आग लेगां नहीं करता है व्राइम सब्सक्रांइड करेंगे इसमिवस्च्कारतु तरल सोग करते हैं यह संगल नहीं से सब अभी उन्होंने किया जॉइन हुँ तो फिर बाद में संग लग जाता है यहाँ निकलो बाहर फिर संग निकल लगता है यह भी ड्रामा में है फिर बाहर निकलने से फिर पाप पर ने लग पड़ते वहां कि वहां रही गीता बेंजेमेशा केते हैं वह बच्चा रोता है ना मतलब में वहां की वहां रही जो भी मैंने किया था आपको भारत का सबसे बड़ा दुश्मन रावनी जो शुरू होता है द्वापर में देवी देता है वाम मार्ग में जाते हैं उन्हों का फिर मंदिर है पूरी मे पर जगनात की मुर्थी है और बाहर में देवताओगे बड़े गंडे चित्र है ऐसे इसे चित्र मंदिर में होने नहीं चाहिए बाहर पूरे मंदिर के चारों तरफ ही है तुम तो भी श्रीमत पर स्रेश्ट बनने का पुर्शार्ट कर रहे हो सत्युगादी में लक्ष्मि यूगे फिर से आता हूँ आता ही रहूंगा फिर से तुम बच्चो को राजयोग सिखलऊँगा फिर सतो रजोतमों में आना ही है तुमको 84 जनम भोगना पड़ता है जो पहले-पहले आते हैं उनको सब नहीं भोगते हैं 84 लाग तो हैं नहीं मनश को तो जो कुछ कोई ने कहां वह सत सत करते रहते हैं अगर 84 लाख जनम हो तो क्या क्या हो जाए फॉस्ट 84 लाक्स बर्थ मेमरी चिप कैसी चाहिए वैसी ही क्योंकि आत्मा अविनाशी है इसका मतलबी क्या है उसके जो भी रेकॉर्डिंग है वो सारी अविनाशी है ना हमेशा हम कहते हैं यह मकान अविनाशी है मतलब यह कुछ इसका वैसा का वैसा है तो इसके अंदर जो भी चीजे हैं वो सारी वैसी की वैसी है ना तो और क्या हो जाए 84 लाख हो पर एक बात है कि वो बोलते है कि और लास्त में मनुष्य जनम मिला फिर उसको मोक्ष मिल गया तो फिर अविनाशी कैसे होई आतमा हाँ वो उसका स्तित्व भी खतम होगा बड़े इनके कॉंट्राडिक्शन्स है उनके स्टेट्मेंट में कॉंट्राडिक्शन्स है हाँ हाँ तो बहुत सारे कम भी होते जाएंगे नहीं तो उसके आंसर नहीं है ना बाप कहते चौरासी जनम है अगर चौरासी लाक जनम हो तो एक और सबसे कॉस्चन मार को अला पॉइंट है तो इस कल्प की आयू कितनी बड़ी हो जाएं अलब सपोज एक करेक्टर एक सिरिल का हम कहेंगे कि उस सिरिल में उसका कि इतना है पड़ पोते और उतना पाटे तो वो सिरिल कितनी लंबी होगी इसी तरह से फिट किया हो ना तुब आबा केते हिसाब है ना बाप केते चौरासी जनम है सो भी देवी देव पाब अच्छा फिर इसलाम ही बहुत ही क्रिश्चन आदी कितने जनम लेते होगी हिसाब है ना आते तो बहुत है टाल टालिया है तुम सारे स्रिष्टी के आदी मद्य अंध को जानते हो भारती पहले नंबर विश्व का माली था और कोई धरम थाई नहीं अब उस देवी देता धरम की टांग है नहीं उनका शास्त्र भी नहीं है यह गीता आदी शास्त्र फिर बनेंगे ऐसे नहीं तुम जो सच्ची गीता बनाते वही होगी निकलेगी फिर भी वही गीता वही गीता रहेगी अम लोग जो बनाते वो तो प्राय लोग हो गया ने तभी तो वो निकली तो उसमें इतनी mistakes था ओरिजिनल से बाकी जितनी भी कॉपिया निकलती है जितनी दूर दूर तक वो कॉप्या निकलते ओरिजिनल का Xerox भी निकलो तो थोड़ा सा मात्रा में फरक आई जाएगा फिर निकलेगी फिर भी वही गीता भक्ति मारक के लिए तो सब चाहिए न ब्रह्मा द्वारा समझाते बच्चों को अब बरोबर ब्रह्मा द्वारा भगवान की प्राप्ति होती है बाबा केते हैं ये सब है भक्ति मारक मेरी प्राप्ति तब होती है जब मैं आता हूँ हमारे बुलाने से भी वो बड़ाएजार साल हो गए जब मैं यहां आता हूँ भारत में भारती अविनाशी खंडे भारती इस कितना साउकार था सोमनात का मंदिर कितना बड़ा है सब लूट ले गए बिड़ला के पास बहुत पैसे तो कितने बड़े मंदिर बनाए है बाप कितना अच्छी रिती समझाते है बहुत दिनों के बाद ही आते है का गए मैं बिड़ला वाले भूल गए क्या वो लोग सोय हूए गैरी नींद में सोय हूए तो इसले तो आप लोगों को जगा है सुल्वा ने बात भी करी थी वो लोग के कोई फरक ने पड़ता करते जाओ करते जाओ क्या बुलते हूँ हैमर डालते जाओ खील तोकते जाओ कभी तो गुगू गते जाओ ठीक है सुल्वा वेन ये छोड़ नहीं देना ये बाबा का ये कारी अभी तब किसी ने की ये वो छोड़ेगी कैसे मैं इसके पीछे पड़ी रहते हैं ये भी अच्छा है ये बाबा का ये कारी रहा हुआ है शाद जीके से ही होने वाला फरिष्टा फैमिली से तो बाबा कहते हैं बिल्ला के पास बहुत पैसे हैं, तो कितने बड़े मंदिर बनाएं, बाप कितना अच्छी रीती समझाते हैं, ये और कोई समझा न सके, ग्यान सागर बाप जब बच्चों को समझाते हैं, तब बच्चे समझ जाते हैं, ये कौन पढ़ाते हैं, ये कोई सन्यासी नहीं है, उनका नाम ही है श कहते मेरा कोई दूसरा नाम नहीं है तुम तो जन्नमरण में आते हो देह अभिमानी भी बनते हो मैं कभी देह अभिमानी नहीं बनता हो बाप है ही forever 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 dash और नस्दिक और नस्दिक और फॉर एवर अभी बोला देही अभिमानी कितनी पावर है forever day हमारा सपोस्थ थोड़ी देर के बाद फिर देव इमान आजाए मैं तो यह हूँ मैं तो यह हूँ कितनी चार्जिंग आत्मा की कम होती है कितनी आत्मा में weakness आती है देव इमान वीक सूल के निशानी है forever day यह भीमानी आप है ही आज का homework भी है और आज का योग भी ऐसा ही है क्योंकि पुनर जनम में नहीं आते हैं यह फायदा है सबसे प्लस पॉइंट है कम जनम लो नहीं कम जनम तो होनी सकता हमको फसा दिया बाबने पूरा जनम भी ज्यादा लो और भान भी नहीं हो देह का तो मैं कभी शिवरात्री मनाते हो ना पर उन्तु रात्री का अर्थी नहीं अर्थ कुछ भी समझ नहीं सकते इतनी भूले है अभी यह रात फिर दिन होना है अब कल्प का अंतर्थात रात ही सत्युक्त रेता है दिन तो आप पर कल्यूग है रात मुझे आना ही है संगम पर यह है बेहत की रात और दिन भगवान हो आज है समझाते हूँ यह वेला मुख्या है पर उन्तो श्री बाबा की वेला नहीं ले सकते है वो कब आते हैं पता थोड़ी लगता है तो यह है बेहत की दिन और रात अच्छिली बाबा कब प्रवेश किया इसका भी वो टाइम का भी इतना यह नहीं है प्रचार नहीं है अभी तक भी मतलब इतने सारे बुक्स पढ़ लिये मैंने कि रात का समय था यह डेट थी नेजानन सोरुपम बोला तो कोई डेट तो होगी ना लेकिन किसी भी हिस्ट्री में नहीं मुझे तो नहीं मिला किसी को मिला होता है अगो को पताया खाली सत्संग हो रहा था जगो पताया डेट और टाइम अगर वो बताती तो ही पता चलता पता चलता ना कभी न कभी न कभी तो आता दिवाली तो यग्जी की शुरुवात है जब दादियों ने लिख के दे दिया और अपना सब कुछ समर्पित कर दे वो दिवाली तो बाबा कहते है कहते मेरा कोई दूसरा नाम नहीं है श्यू बाबा की वेलाई नहीं ले सकते वो कभ आते पता थोड़ी लगता है तो यह है बेहत की दिन और रात इसको कल्प का संगम कहेंगे बर्थडे भी अगर मनाते तो एक का श्यू बाबा आते है पर चले जाते है उनका न जनम है और नहीं मौत है कहेंगे बाबा चला गया यह खेल है बाब बैट समझाते है गाते भी है रास्ते चलते ब्रामन फस गया वो क्या था वाट वेंदे वामन फस दो सिंदी का वर बाबा बोलते है वाट वेंदे वामन ब्रामन फस दो तो इस बाबा को थोड़ी पता था वैसे यह हम सबकी एही कानी है, जिनरली, रास्ते चलते फस गए, कौन थे रास्ते चलते फसे, उठाओ गए, जो रास्ते चलते फस गए, एक ही नहीं उठाया, बाकी सोच समझ के फसे, और इसके फसने में मुख्ट हो गए अच्छली में, समझ गए सबी, वही मैं कहले न, फ फसाना, बाबा ने भी तो फसाना, ऐसे फसाना, तो चिट-चैट है न, बच्चों के साथ बाचे तो, उनके उपर बहुत जम्मेवारी थे, आप भी फसे, शादी में, शादी में नहीं जाते तो नहीं फसते, दीदी, हम तो टीवी देखते फस गए, जब एड़ोटाइज बाजिंग डेपार्टमेंट इसी लिए क्यों, बाबा कहते हैं, ये तो है बेहत की दिन और रात, इस बाबा को थोड़ी पता था, अचानक प्रवेश्ता हुई, पहले थोड़ी मालूम था, धीरे धीरे मालूम पढ़ता है कि ये बाबा का काम है, इस ग्यान ये किस से विन कोई यज्य नहीं राचा जाता, भक्ति मारगी खलास हो जाता है, ये नौलेज बुद्धी में रखने चाहिए, पढ़ाई पढ़ने के लिए आना पड़े, थोड़ी तकलीफ तो होती है, पढ़ने के लिए, ये फिजिकल के बाद कर रहें, अब तो क्या तकलीफ है, कोई थोड़ी तो तकलीफ होती है, एक बार कानपूर में बाबा आये, गंगे दादी, आतम होईने दादी थी, तो बाबा आये, शाकार में दो फिल, पूरे फुल, हॉल फुल, एक दम, खचाख खच, बाबा आये, बच्चे जितने भी होते थे ते न, जैसे दिल्ली में आते त तो सारे आजाते थे, बाबा बहुत खुश हो गए, बहुत ही खुश हो, अच्छा, तो कल भी सभी आएंगे फिर, तो सबने हाथों उचा किये, दादी को बलाएंगे सभी, कल अगले दिन, बाबा तो रहते थे थे न, एक एक हफता जहां बचाएते थे, दिल्ली बंबे से ज़्यादे रहते थे, अगले दिन, उसी समय मूसलाधार बरसाता ही, 50% attendance है, बाबा को तो पता था, तो बाबा कहते थोड़ी दिक्कत तो होती है, मनुश्य पढ़ने के लिए भारत से लंडन, अमेरिका भी जाते है, यह तो क्या है, बाब कहते हैं, कल, कल, पढ़ने के दिन, थोड़ी तो तक्लीफ होती है, कि नगें, थोड़ी सी तो तक्लीफ होती हूझ, लोग विदेश भी जाते है, बच्चों को, तो तो क्या सुनाते है, कि इतना मंपी पीछे थोड़ी पढ़ी रहती ही, वहां, वांतों सब खुद के हाथों से करना होता है, यह एतना होती है लेकिन क्यूं फिर जाते ओल देवे उदिर इपढ़ हो और ग्रोथ तो तकलीफ होती है थोड़ी मुँद तयार जलदी होना पड़ता है ऑगा फाइदा है कि ने तो क्या बाप केते हैं मैं गल्प कल्प के संगम यूगे यूगे परमधाम से पढ़ाने के लिए आता हो, तो बच्चों को कितना कदर होना चाहिए, है कदर भई, बाबा आये मुझे पढ़ाने टाइम से आ गए, अभी पास है इसमें, मुर्ली के पहले आ जाते से, और फुल हो जाए, और आगे, शिवरात्रित के पहले पहले ये वाला संकल भी पूरा हो कि पूरे हंड्रेड जितने भी एटो प्लॉक को आते, वो पहले आते हैं, करेंगे ये संकल पूरा, जो लेट आते हैं, बाबा क्या केड़े, देखो, बाब कल्प कल्प, हाँ, यूगे-यूगे परमधाम से पढ़ाने के लिए आता है, तो बच्चों को कितना कदर होना च हाँ, आगे चल कर तुम्हारे स्कूल गली-गली में बनेगे, नहीं तो सब पढ़ेंगे कैसे, बाप का परिचे सब को मिलना चाहिए, बाप को जानेंगे जुरूर, अच्छा, मिठे-मिठे, सिके लदी बच्चों प्रती, मात, पिता, बाप, दादा का, यात, प्यार, लुहानी बच्चों को नमस्ते, इसीलिए ये ओनलाइन क्लासेज होएं न, क्योंकि नहीं तो घर-घर से कैसे, गली-गली में घर-घर में, सेंटर, कोई-कोई पुछड़े बच्चे को करने के लिए तो यह से कुछ हर ड्रामा के सीन में कल्यान समना हो पहला पॉइंट है श्रीमत पर सदा स्रेष्ट बनने का पुर्शार्थ करना है पढ़ाई के लिए कोई बहाना नहीं देना है पढ़ाई ज़रूर पढ़ने है जैसे आदी में पवित्र ग्रहस्त आश्रम था अभी ऐसे अभी अपना पवित्र ग्रहस्त आश्रम बनाना है बलीहारी एक बात की है उसका गुनगान करना उसका ही गुनगान करना आज बावने का है और किसी का गुनगान नहीं करना है अच्छ बड़ान है हर खजाने को स्वप्रती और सर्वप्रती कारे में लगाने वाले अनुभवी मूर्तभव हर खजाने को समाने की शक्ति को धारण कर सर्व खजानों से समपन बन उने स्वप्रती स्वप کے कारे में अत्वा अन्ने की सेवा के कारे में यूज करो खजानों को यूज करने से अनुभवि मूर्त बनते जाएंगे सुनना, समाना और समय पर कारे में लगाना इस विदी से अनुभव की अथोरिटी बन सकते है जैसे सुनना अच्छा लगता है पॉइंट बढ़ी अच्छी शक्तिशाली है ऐसे उसे यूज करके शक्तिशाली विज़े ही बन जाओ तब कहेंगे अनुभवी मुर्थ तो सुनना, समाना और समय पर कारे में लगाना इस विदी से अथोरिटी बन तो समय पर हर खजाने को यूज कर कभी-कभी हम गुलता है अरे ये पहले मुझे याद होता तो उस समय तो वो खजाने को यूज नहीं किया ना तो होते होई भी उसका बेनिफिट नहीं ले सकते स्लोगन है गुणवान उसे कहां जाता है जुगलानी करने वालों को भी गुण माला पहनाता चले जुगलानी करने वाले को भी गुण माला पहनाता चले अब एक तिशारे हाँ, महिमा एक बाब की है, मिली और ये मिला महिमा, बाबा की महिमा थी कितना मिला 25 मिले देदी मुझे 22 22 22 मिला, अच्छा 34 34 रिपीट है रिपीट की हुए है सब रिपीट वाला नी जो जितनी भी महिमा है आज की मुर्ली के अपोड़ी 34 और नमब है कितना मिला लिखते गए 30 प्लस तो है 34 होगा 30 प्लस लास्ट के मैंने गिने नहीं अच्छा है यह महिमा है बाबा केते हैं मेरी महिमा और किसी के महिमा होने है सकते आज का अच्छा अब एक तिशारे ब्राह्मन जीवन में पहले स्मृति की स्वच्छता अर्थात पवित्रता चाहिए उसके बाद व्रत्ती और द्रश्टी थी जब स्मृति में पवित्रता आ गई कि मैं पुझ्यात्मा हूँ पुझ्यात्मा अर्थात संपूर निर्विकार उनकी द्रश्टी में सभी के प्रति यही रहा है कि यह परम पुझ्यात्मा है वह पुज्य बनना है, किसी भी पुज्य आत्माई है, तो यह महा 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 पाप है, जो वियोगी बना देते हैं, हम पुज्य आत्माई है, पर हम पुज्य आत्माई है, तो बाबा ने कहां कि इसलिए कोई भी दहिक द्रश्टी, यह शाइद मुझे लगता है, 76 के मुल लिए, बाबा ने, बहुत कड़ा वर्य उसके, महा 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 पाप है, कोई बोगी पुज्य आत्मा के प्रतिया से संकन्त कर दो ठाजटी और कि यह झाम है कि यह जेगी यह